कैसे हैं आप सब? मैं आई हूँ अभी स्कूल से और ये बच्चे क्या कर रहे हो, क्या कर रहे हो? ये भी अपने अपने कामों में लग गए हैं और यहाँ पर सिलाई हो रही है। और मैं अब आके मैंने खाना वाना खाया और अब जो है मैं भी अपना जो है व्लॉग की रूटीन शुरू करती हूँ। और आज की वीडियो में आपको कुछ टिप्स एंड ट्रिक्स मिलेंगे। बच्चा मेरे पैरों के पीछे पीछे चल रहा है, गिरा देगा तेज मेरे को। और आज मैंने ना अभी चाय बनाई है क्योंकि मेरे को कुछ है ना दिमाग वाला और कुछ वो क्या कहते हैं टैलेंट वाला काम करना होता है, तब मैं थोड़ी चाय पीती हूँ। एक तो दिव्या की वो ड्रेस पूरी करनी है जो इसमें एक आधी तो मैंने कर दी है skirt तो, और एक ये ब्लाउज़ bnana है जो कि ये भी बच्ची का ब्लाउज है, तो इसके अंदर दिमाग चाहिए होगा थोड़ा डिज़ाइन डालने के लिए। और आज की वीडियो में जो है आपको अच्छे टिप्स एंड ट्रिक्स मिलेंगे, तो वीडियो को लाइक कर दीजिए। चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए, नए हैं आप इस चैनल पे बिल्कुल तो सब्सक्राइब कर दीजिएगा और अपने दोस्तों में शेयर कीजिए कि ये है ghamu का नया चैनल। सुनिया सुनिया नहीं सुन लिया
सुन लिया मैंने।
तो फिर ये करिए आप। और मैं ये चाय पी के कुछ दिमाग की घोड़े बत्ती दल जलाती हूँ, घोड़े दौड़ाती हूँ, दौड़ते हैं तो दौड़ाती हूँ, उसके बाद भी <laughs> दौड़े तो हुआ फिर बहुत सारे काम करती हूँ आगे।
बत्ती जलाती हूँ,
तेजो अगर फोन के हाथ लगाए तो मेरे दिमाग है भी जाम हो जी मन ठाको आते ही शुरू हो जाएगा बस के होमवर्क कर जाके पड़ेगा
होमवर्क मेरा कल का बाकी है ना,
तो कर ले।
वो कल ही कर लिया ना।
क्या कल का बाकी है, कल ही कर लिया, बावड़ी बावड़ी बातें क्यों कर रहा।
अरे।
और डियर फ्रेंड्स, ये जो ट्रिक्स है ना, ये ट्रिक मैंने आपको पहले भी बताई है और आप सबको भी आती होगी कि बर्तन पर से लेबल उतारने का ये तरीका। आ, मेरे को चिमटा अभी मिला नहीं और कहीं लेबल उतारते उतारते हाथ ना जल जाए, तो मैंने थोड़ा कम गर्म किया, जिसकी वजह से आपको दिख रहा है कि ये जो आ, ग्लू था वो थोड़ा सा कटोरी में रह गया है। और इसके बाद जो ये लेबल होता है ना, इसको आप ऐसे चिपका के ही डस्टबिन में डालें, भले कहीं डालें, जो भी करें, ऐसे ही फेंक दिया तो कहीं कपड़ों के चिपक जाएगा और फिर कपड़े भी चिकने चिकने से ख़राब हो जाएंगे। और अब मैं बना रही हूँ एक सब्ज़ी, किसकी, गांठिया नमकीन की, और ये बहुत टेस्टी बनने वाली है। मतलब सब्ज़ी बनती है तो तो अच्छी बनती ही है, लेकिन आज इसका मैं दही रायता बना रही हूँ, वो बहुत ज़्यादा अच्छा बनेगा। तो ये इतनी भुजिया ले ली है मैंने, लहसुन और प्याज है। और इसके अलावा मुझे जो है, मैं जब भी तड़का लगाती हूँ ऐसे ही लगाती हूँ, पहले तड़का ज़ोरदार आ जाता है, फिर इसको नीचे रखती हूँ और इतना ठंडा करती हूँ कि उछले नहीं ज़्यादा, बस थोड़ा गर्म रहे ताकि जो है नाक तक ना पहुँचे तेल वगैरह। और ऐसे ही मैं तड़के लगाती हूँ, तब जाके बचती हूँ, वरना नहीं बच पाती। तो अब देखो इसमें लहसुन डाल दिया और इसके बाद प्याज, और इनको थोड़ा सा भूनने के बाद इसमें यही भुजिया डाल देंगे। और ये भुजिया जब भुनती है ना, इतनी प्यारी प्यारी जो है खुशबू आती है।
और ये उस दिन मैं दो कटोरी लाई थी ना, ये देखिए ये लेबल किसी ने उतारने की कोशिश की और गर्म करने पर ये खुद में खुद उतर जाएगा। मतलब कितना भी पुराना लेबल है तो भी उतर जाएगा। अब लोटे के ऊपर जो लेबल है ना वो मैंने अगरबत्ती अंदर गर्म करके रखी और फिर उनको उतारा तो फिर अच्छे से उतर गया। लेकिन वो भी आपको ज़्यादा गर्म करके उतारेंगे तो आपके जो है ग्लू बिल्कुल नहीं रहेगा। अब यहाँ पर देखिए आप, बिल्कुल जो है अच्छे से साफ़ सुथरे तीनों ही उतर गए हैं लेबल, जबकि एक तो काफ़ी ख़राब किया हुआ था तो भी उतर गया है। तो लोटे का तो मैंने तो यही आइडिया निकाला। कोई आपके पास न्यू टिप या फिर कोई न्यू आइडिया हो तो आप ज़रूर बताइए कि आ, कुछ बर्तन ऐसे जिनके अंदर हाथ नहीं जा सकता उनको कैसे आ, उतारे लेबल।
ये लगाया हुआ है टाँका एक बिना किनारे का, मैं लेस लगाती हूँ पूरी और फिर आपको दिखाती हूँ कितना फ़र्क होता है। और बीच वाला तो मम्मी ने ले लिया बिना खोले, लेकिन ये आपको खोल के फिर दोबारा लेना चाहिए, थोड़ा थोड़ा मोड़ के अंदर की साइड।
तो अगर आप चुनरी की लेस लगा रही हैं तो यहाँ पर आप कुछ टिप्स ध्यान में रखिए ताकि आपकी चुनरी की लेस बाद में मुड़े नहीं और इस तरह जो है पूरी मुड़ मुड़ा के इकट्ठी ना हो, सीधी सीधी रहे। इसके लिए आपको क्या करना है कि अगर आपको अच्छे से इसकी जो है किनारी मोड़नी नहीं आती है तो आप मोड़े नहीं, बिल्कुल इस तरह लगा दें, सीधे अंदर आ जाएगी। दूसरी साइड एक और मतलब दो टाँके आएंगे तो कुछ जो खुले आगे धागे हैं ना वो भी नीचे आ जाएंगे। मैं तो कभी भी मोड़ती हूँ नहीं किनारी, क्योंकि थोड़ी सी भी किनारी में सलवट पड़ जाती है ना तो फिर लेस में भी जो है बाद में गड़बड़ आ जाती है। और कपड़े को आपको जो है बिल्कुल ज़्यादा नहीं खींचना है, कपड़ा ज़्यादा खींचोगे तो लेस मतलब आपको बराबर लेवल में रखना है। और ये किनारी आप देखिए इस तरह मोड़नी है कि इसका अंदर का जो किनारा है ना वो आगा या फिर पीछा ना रहे, आगे पीछे नहीं रहना चाहिए, इसके अंदर का किनारा बराबर हो फिर आप टाँका लगा दीजिएगा। इस तरह ये कुछ छोटे छोटे टिप्स देख के अगर आप चुनरी के लेस लगाते हो ना तो आपकी चुनरी मतलब जब तक फटती है तब तक आपकी लेस मुड़ेगी नहीं। दूसरी बात ये कि जब आप लेस खरीदो ना तब भी ध्यान रखो कि कड़क नहीं होनी चाहिए लेस। कई तरह की लेस ऐसी आती है कि थोड़ी मोट यूँ जाडी सी होती है और वो कड़क होती है ना, वो तो फिर आप कैसे भी चढ़ाओगे ना तो भी आपके मुड़ जाएगी और किनारियाँ मुड़ के इकट्ठा हो जाएगी। तो वैसा आप काम मत कीजिए, सॉफ्ट वाले लाइए, हाथ में लेने पर यूँ अपने आप मुड़े ऐसी लेकर आनी है, थोड़ी कड़क होगी तो भी वो आपके गड़बड़ करेगी। तो मैं तो यही ध्यान रखती हूँ कि सॉफ्ट आए। और लास्ट जो किनारा है ना ये आप थोड़ा सा ज़्यादा रख के काटिए, मैंने बराबर काटा है तो थोड़ी मुश्किल आ रही है, थोड़ा ज़्यादा रख के कटिए काटिए और फिर इसी तरह सेट करके अंदर की जो किनारी है वो बिल्कुल जो है लाइन टू लाइन सेट हो तभी आपको टाँका लगाना है। तो इस तरह किनारे भी सही बनाएंगे ना तो किनारे सीधे रहेंगे, अगर सही नहीं बनाएंगे तो सीधे नहीं रहेंगे और मुड़ जाएंगे। तो इस तरह अगर आपको कुछ समझ आया है तो लेस आप बिल्कुल ऐसे ही लगाइए। और हाथ से लगाई हुई की तो कोई बराबरी नहीं कर सकता। अगर आप हाथ से लगाते हैं तो वो तो सुपर बेस्ट है। बस आ, मेरे पास तो टाइम नहीं था तो इसलिए हम जो है इससे लगाते हैं। बाकी जो गोटा होता है वो तो हाथ से ही लगाते हैं, उसको तो कभी मशीन से लगाइए ही मत, और वो तो जल्दी से लग भी जाती है। तो ये इस तरह लेस लगाते हैं। आपके पास कोई इससे रिलेटेड कोई प्लस पॉइंट हो तो बता दीजिए। और
और ये बीच में लग गई थी बच्चों को भूख, तो बच्चों के लिए कुछ दोपहर बाद कुछ बना देते हैं और इसके बाद अपना काम शुरू करते हैं। ये जो हलवा मैंने नहीं बनाया है, ये इसमें नमक मिर्च डाल के बनाया है। और इसी के साथ अभी एक बार जो है शाम के टाइम दूध गर्म कर लेंगे, क्योंकि जिस दिन मैं शाम को चाय पीती हूँ ना उस टाइम जो थैली एक लाते हैं वो बच जाती है, तो फिर उसको बनाना ही पड़ता है, गर्म करके बच्चों को दे देंगे, वो पी लेंगे एकदम ठंडा करके। गर्मी ज़्यादा है इसलिए थोड़ा ज़्यादा ठंडा करके पियेंगे, आ, क्योंकि फिर रख देंगे तो फट जाएगा, और फटने से अच्छा है कि पी लिया जाए। तो शाम की चाय <laughs> बनाने के लिए एक थैली यूज़ करनी पड़ती है, मतलब एक लाओ तो एक तो लगनी ही है। और ये नए कपड़े आए ना, उसका शूट एक मैंने यूज़ कर लिया है, बस थोड़े ही दिन में, एक दो दिन में ना इसका पूरा वीडियो आने वाला है और आपको बताऊंगी कि कितने अच्छे ये वाले कपड़े हैं। और ये नाश्ता जो है मैंने बनाया था ना, तीनों के बनाया था, मेरे, दिव्या के, तेजस के, लेकिन हुआ क्या कि वो दोनों ही चेप लिए, उन दोनों ने खा लिया, मुझे कुछ भी नहीं मिला।
ये थी दिव्या की स्कर्ट जो कि मैंने दिन वाले वीडियो में आपको बताई शुरू की थी, उसमें कुछ बताया नहीं था। इसमें मैंने क्या किया, सबसे पहले जो है ये बिल्कुल नॉर्मल पैटर्न है, कोई अलग से या फिर ऐसा पैटर्न नहीं है, पहले भी दिव्या कैसी बनी हुई है, तो मैंने कहा आज नॉर्मल सा पैटर्न बताती हूँ आपको, फिर आगे से थोड़ा आ, अलग और ट्रेंडी पैटर्न्स बताऊंगी जो कि अभी चल रहे हैं। तो ये क्या, अब मैं ऐसे लगा रही हूँ तो इसको एक आपको दिख रहा है वो सीधा है और ये उल्टा है, तो इसको उसके ऊपर मोड़ दूंगी। तो ये बिल्कुल लाइन खींच के बराबर जो है जगह रखी हुई है कि उसी लाइन के ऊपर ऊपर मैं सलवटें डाल रही हूँ। एक बात का ध्यान रखिए कि इसकी जो चुन्नटें हैं ना, ये आप आमने सामने ही रखें। स्कर्ट है तो आप स्कर्ट की चुन्नट आमने सामने रखेगी तो ही अच्छी लगेगी, क्योंकि आमने सामने रखने से क्या होगा, नीचे की साइड से ज़्यादा फैली हुई रहेगी, एक साइड से एक थोड़ा सा ऑकवर्ड भी लगती है और दोनों साइड डाली हुई थोड़ी फैंसी भी लगती है। तो इस तरह की मैं जो है चुन्नट डाल के तीन झल्लर डालने वाली हूँ। बाकी जो ये फ्रिल है ना, इस फ्रिल के नीचे की किनारी पे आ, पिक्कू किया हुआ बहुत ज़्यादा अच्छा लगता है, लेकिन आ, पिक्कू अब अगर कराएंगे तो वो कम से कम पिक्कू करने वाला भी दो तीन दिन चार दिन ले सकता है और उसके बाद फ्रॉक बनेगी। तो अगर आपका कपड़ा बिल्कुल नॉर्मल प्राइस का है, ज़्यादा महंगा नहीं है, तो आप ऐसे ही बनाइए, कोई दिक्कत नहीं है। मैंने दिव्या के पहले जितनी स्कर्ट बनाई है किसी के पिक्कू नहीं करवाई, फिर भी कोई ज़्यादा ऑकवर्ड कुछ ऐसा नहीं लग रहा कि वो बाज़ार की बनाई हुई है या घर की बनाई हुई है, बिल्कुल मार्केट वाली जैसी दिखती है। और ये जो मैंने टांका लगाया ना ऊपर एक डेढ़ इंच छोड़ छोड़ के, ये थोड़ी मुझे लंबी लग रही थी इसलिए मैंने इतना नीचे टांका लगा दिया। आप ऊपर की लास्ट की जो फ्रिल लगाते हैं ना उससे पहले ऐसा टांका लगा दीजिए, ताकि जो आपको फ्रिल ज़्यादा लंबी, मतलब ये लगाना ज़रूरी है और उसी टाँके के ऊपर आपको फ्रिल लगानी है, ये ध्यान रखिए। ऐसा नहीं है कि आप चारों तीनों ही फ्रिल लंबे कपड़े पे लगा दें, दो आप लगा दीजिए, तीसरी ऐसे ही लगानी है आपको। तो ये जो डेढ़ इंच छोड़ के मैंने पहले टाँका लिया हुआ था ना, वो जो टाँका लेने के बाद कमर की जो चौड़ाई है ना, ये कमर की जितनी फिटिंग है उससे चार या पाँच इंच ज़्यादा होना चाहिए। मतलब जब इलास्टिक डाल के इस, ये जो स्कर्ट पहना जाएगा ना तो हिप्स के ऊपर से अच्छे से आ सके, अटके नहीं, इतना आपको रखना है। मतलब कि इलास्टिक डालने से पहले, रबड़ डालने से पहले आपको चार इंच तो कम से कम बड़ा रखना ही है। जो आपके कमर की, बच्चे के कमर की फिटिंग है उससे चार या पाँच इंच बड़ा रखो। और उसके ऊपर जो है मैं ये अब तीसरी फ्रिल लगा रही हूँ। मैं जो ये स्कर्ट बना रही हूँ ये बंद बनाऊंगी, मतलब सिर्फ इलास्टिक का रबड़ ही लगाऊंगी, हुक नहीं लगाऊंगी और ना ही इसके जिप लगाऊंगी। अगर आप जिप लगाते हैं या हुक लगाते हैं, मतलब खोल के पहनने वाली है, तो फिर आप जो है बिल्कुल फिटिंग रख सकते हैं। ऊपर वाला जो बेल्ट है वो थोड़ी बहुत अगर पीछे की साइड इलास्टिक रखते हैं तो दो इंच आप बड़ा रख सकते हैं, बाकी जो है फिटो फिट भी अच्छा दिख जाए। तो ये स्कर्ट अभी 80% बन के तैयार हो गया। प्रेस करनी है और हुक लगा, हुक क्या इलास्टिक लगानी है। तो कैसी लगी है उसी हिसाब से आप लाइक कर सकते हैं। Thank you for watching, love you my dear friend.